हेलो फ्रेंट्स आपका स्वाधत है हमारे यूट्यूब चैनल इस्टड़ी ट्विडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे जो हिस्ट्री पेपर भी ये सेकेंड सिमेशन में जो भी बच्छी लिए है ना उनके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो इसलिए होगा ना चुकि आ एक दूसरे से रिलेटेड है पहली बात तो यह ध्यान में रखना है कि मेजर हो माइनर हो सब भी इतिहास हो जोगरफी पॉलिटी कोई भी है आप हर एक को देखते रही है हर एक यूनिवर्सिटी के सवाल को आप देखिएगा वहां से एक दो तीन वेरी करते रहेगा ठीक ह सवाल अभी थोड़े डेप्थ में पूछे जा रहे हैं और कुछ कोश्चन ऐसे हैं जो कि अबजेक्टिब आप से नहीं पूछा जा रहा है ठीक है दूसरी बात है जब आप थियोरी पढ़े रहेंगे तो आपका एक भी सवाल नहीं चुटेगा यह तो गेरेंटेट है ले भी दिखिएगा आपको आता है या नहीं आता है पहला कोश्चन था निम्न मेंसे किस विद्वान ने मिसर के इतिहास पर प्रकाष डाला है यहीं बात यहीं बात यह पूछ रहा था तो आप जानते हैं जोसेफस एक है इस्ट्रेवो है यूसी वियस है यहीं उपरोक्त में और अधर से सभी ने इसके बारे में लिखा है यह बात ध्यान में रखेगा तर D option इसका से यह होगा यानि खुपरू, खुपू, कुपू, कुछ भी दिखे, मार देना है, ठीक है, तो इंग्लिस में सही लिखा है, हिंदी में इसका गलत लिखती है, ठीक है, तो इसलिए आप थोड़ा ध्यान रखेगा, कि ऑप्सन भी इसका सही राइट होगा, ठीक है, आज ये तीसरा है, मेस मेसोपुटामिया का अर्थ होता है, दो नधियों के बीच का छेतर, चो जो के आप पढ़ा रहे थे, दजला और फ्रात के बीच का छेतर, मेसोपुटामिया रहता है, तो ये तो ये दिखे, जगरिट का जाइता था, तो यह option C आपका सही होगा, जिगुरट कहा जाता था, यह देखे question और भी DRAPU में भी पूछा है, और भी University में पूछा हुआ है, तो इसलिए इस सब देखे question तेली तो कर रहा है, बस थोड़ा सा twist कर रहा है, देखे अभी twist हम बताएंगे कहां पी कर दिया है, उसके बाद चीनी सबेता का पर्थम केंद्र कहां विक्सित हुआ, तो देखे चीन की सबेता जो पढ़ा रहे थे, हम बोले थे, पीली नदी याद सब को रहता है, लेकिन याद जो करना है, हुआंगो और यांग्टीसी नदी करना है, तो हुआंगो नदी के छेतर में यह जो चीन की थीक करे कि थैप्टे कि इर् 효 को नदी अगले कूशिशन को देख लेए ऐन के प्राचिन इरॉनगे प्राचिन परना सामराज कौन था यानिकि फारस कि इरे इनि कि प्राचिन के समिटा वहां हो पता है जिस अनुकि वह कोरण है अगर आप आपने पढ़ा है ना इमांदारी से तो आप कमेंट जडूर करके बताएगा कि सर्फ क्या है, ठीक है, आपको option दे देते हैं, माया सामराज है, उसके बाद कि सास्नीद सामराज है, इसके बाद कि इंका सामराज है, और एके मिनीड सामराज है, इसमें से सही आप लिखेगा, सब्सक्राइब करना कि अगले निए दो डिटेल में हमारे प्लास को टिये हैं, और हम जानते हैं, बहुत से बचे पहले सी पढ़ने सी तो उनको लाब हुआ होगा, आज के मतलब सवाल से अगले को देख लीजिए, अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर है, क्या है, कि जो ब्रहस्पती है, मंगल है, सुक्र है, पुलूटो है, ये सभी देवी देवताओं की पूजा कौन से लोग करते थे, तो प्राचिन युनान लोग, इरान के लोग, प्राचिन रोमन और प्राचिन भारतिये लोग, तो आप सिधा ये याद रखेगा, युनान के लोगों ने दोनों का नाम दे दिया है खाली, तो आप जानते हैं, ये तो आपको याद करने की जुर्रत अब नहीं होनी चाहिए, होमर, उसके बाद देखिए, केलियोग्राफिय क्या होता है, केलियोग्राफिय एक लेखन की सेली है, जिसके अंतरगर जो आप देखिएगा, लिख किया, क्या किया ट्विश्ट, कि आपको पूछ दिया कि पेलोपोनेसियन युद्ध किसके बीच में हुआ था, और आपके पास एथेंस और इस्पार्टा ऑप्सने में नहीं दिया, तब आप क्या कीजेगा, और यहीं यहां पे किया है, यहां देखिए, इरान और यूरो, युनान के बीच हुआ था, युनान और इरान के बीच हुआ था, उसके बाद यह है, कि स्पार्टा और रोम के बीच में हुआ था, इराक एवं रोम के बीच हुआ था, युनान और इस्पार्टा के बीच हुआ था, अब देखिए, इसमें सही उत्तरा को चुनना था, तो तो ये दो ही जो लोग हैं, ये युद्ध लड़े थे, लेकिन सबसे पहली बात इसमें ये ध्यान रखेगा, इन लोगों ने युद्ध सबसे पहले इसपाटा के लोगों ने किसे किया था, इरान के लोगों से, इरान के लोगों को हरा दिया, उसके बाद ये लोग किसे लड था लेकिन इसकी कड़ी को मतलब आप देखे कितना डेफ्थ में ले गया कि इरान और युनान आप नहीं मारिएगा तो गलत होंके आप आईएगा ठीक है तो इस और युनान और इरान वाला था अन्य था यह जो सही है आपको पता है एथेंस और इसपार्टा वो तो आपका सही है ठीक है अब आज यह लोंग एंसर कोशन क्या था उसको दिख लीजिए इसाई धर्म के उत्थान और विकास के बारे में यह इसलाम का उधे जो हुआ है उसक इसलाम का जन्म और विस्तार यानि देखे पहला था इसाई धर्म आपकी जेगा पहला जो था वह इसाई धर्म था और दूसरा जो कोशन यह है इसलाम भी स्थान दिया, इसलाम भी पूछ दिया, रोमन साग उतार पोछ दिया, इ्रान की सबीता पोछ दिया, यह कॉच्सन पूछा हुआ था उसके बाद है के वास्तू कंला और मूरतीकला के चेतर Natal के जोगों का क्या देन था? यह कॉच्षन मूचा हुआ था. इतना था, यह short answer question, अब long answer question भी देख लिए, अब देखिए, किस हदर तक भोगोलिक परिस्तिती ने नदी घाटी के छेतर में सबहताओं का उधवाव और विकास, इन्हें कि सीधा ये बोल रहा था है, कि नदियों के किनारे क्यों सबहता का विकास हुआ, तो हरे एक, जब भी हम सबहता तो पानी मिल जाता, खेती कर सकते थे उससे, अपना पानी खुद भी पी सकते थे, तो ये तमाम जो जरूरते थी नदियों की, इसलिए तो ये सबहता नदियों के किनारे उगरा था, जितना भी प्राचिन विस्व में, देखिएगा हिंद, सिंदू, नदी घाटी के सबहता था, उसी तरह आप देखेगा, पूरे विस्व में आप देखे, चीन में सबहता उबरी, तो वह वांगो और यांग्टी सी नदी के किनारे, मिस्र में नीम नदी के किनारे, मेसोब्ताविया, दजला और फराद की किनारे, तो इसका रीजन यही था ना बच्चों, क कि हर, आपको जितना भी सबहता का पढ़ाया थे, प्लेइलिस्ट में देखेगा, तो उसमें हर बार जिकरीज का हुआ था, आप देखे होंगे तो ठीक है नहीं, तो आपकी मरजी, उसके बाद देखे अगला है, युनानी संस्कृती ने कई सबहताओं को प्रभावित किया और आज भे आधुनीक संस्क्रिथि का प्रभाव, यहांनी युनानी संस्क्रिथि का जो डेन थाना, उसी को लिखना था चुपचाप इसमें, और कुछ नहीं करना था, यह थोड़ा ट悉स्ट किया था कोस्टें, लेखें युनानी संस्क्रिथि के बारे में जो आप पढ यह बात हम जानते हैं। कुछे के बारे में नहीं कोई आपको एक्ष्टा नहीं पढ़ाया है। कोई नहीं उसमें केवल लेखन का मतल़ दोनों की लीपी को बता दिया होगा। लेकिन हम भी नहीं पढ़ाया हैं तो हम भी इसको मानते कि यह question थोड़ा difficult था चुकि हर question आपसे बने यह तो जरूरी नहीं है ना बनाना तो दो ही तीन था जो कि आपका बन गया होगा ठीक है अगला question जो था आपका देख लिजे साथमी से तेरवी सताब्दी में अरब जगत का जो यानि कि अरब कल्चर का जो अन्य देशों पर प्रभाब पड़ा इसके बारे में यह question पूछ दिया था उसके बाद कि सामंत बाद के बारे में question पूछा था तो इतना चीज़ अगर पढ़के गया होगे तो आपका question सब अगर question बनना होगा तो बनेगा नहीं बनना होगा तो बनेगा तो चलिए इसी आसा विश्वास के साथ अपनी तयारी को एदम लगातार लगाये रखिए और पढ़ते रहिए फिर मिलता है नए वीडियो में तो थे धने बाद यजर करता है अव ізच झाल्साओ कर्मेभ लगा है कर दो किर सेदी है ऊणिए कर अभार से वेफरे कर दो कर दो को